खबर आ रही है के बरेली में एक आठ साल के बच्चे के मुर्गा चाप पटाका फोड़ने की वज़े से अलास्का का सबसे बड़ा ग्लेशियर नीचे गिर गिर गया। ग्लेशियर गिरने की वज़े से अमेरिका, पूर्वी यूरप और मंगल ग्रह के कुछ निचले इलाके में भी बाढ़ आ गई है। खबर सामने आने के बाद मुर्गा चाप फोड़ने वाले आठ साल के चिंटू को गिरफतार कर इंटर पोल के हवाले कर दिया गया है। अधिक जानकारी के लिए सीधे रुप करेंगी मेरी बड़ी बुआ के चोड़े लड़के रिंकू जिया का। रिंकू ये क्या रायता है थोड़ा केजरी वाल डालिये। टिंकू खबर है के पिछले हफ़ते बरीली के आठ साल के चिंटू ने अपने घर के सामने एक मुरगा चाप पठाका जलाया था। जिसकी आवाज इतनी तेज थी के उसे हजारों किलामेटर दूर अलासका में ग्लेशर की दीवार हिल गई और वो नीचे गिर गया। खबरे के ग्लेशर प्रिगलने की वज़े से अलासका में इतनी गर्मी हो गई है कि इंडिया गेट पर बर्फ के गोले बेचने वालों ने अलासका में जाकर काले खटे गोले की रेडी लगा लिए और कुछ भारतिया वहां फ्राइड मॉमोस बेचती भी देखे गए हैं। इस बीच पीटा की Herz पर फौप फॉप आटा के चलाने के जुर में गुर्वां के तीन साल के नोनु सिंग को गिर्फतार कर दिया गया। पीटा के भारतिया चीफ विराट बगलोली का कहना है कि नोनु सिंग के पॉप पॉप चलाने की वज़े से पिछले साल कई स पाइबीरियन क्रेंज की जान चली गई